नमस्कार दोस्तों, मैं चल में आपका एक बार फिर से स्वागत है और एक नई वीडियो के साथ। तो फिर बिना इंट्रो में टाइम वेस्ट के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Then let's start.
So friends ये आज मेरे पास रिपेयर के लिए आया है और इसका वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ ताकि आप जान सको, अगर आपको MOSQUITO BAT रैकेट में जो TRANSISTOR रहती है वो सेम TRANSISTOR अगर आपको मार्केट में ना मिले तो आप कौन सी TRANSISTOR इसमें यूज़ कर सकते हैं और घर पर ही अपने MOSQUITO BAT CIRCUIT को रिपेयर कर सकते हैं। और इस सर्किट बोर्ड में जो TRANSISTOR लगा हुआ है, इससे पहले ये जिसके पास रिपेयर होने के लिए गया था उन्होंने शायद ये TRANSISTOR लगाया है यहाँ पर। और नॉलेज के लिए बता दूंगा, इस ज़्यादातर MOSQUITO BAT CIRCUIT में जो TRANSISTOR यूज़ होता है उसका पिन आउट और ये जो TRANSISTOR यहाँ पर लगा हुआ है B R C two three eight three, ये TRANSISTOR की पिन आउट सेम है और ये भी एक एन पी एन TRANSISTOR ही है। लेकिन गाइस हमने जब इस TRANSISTOR को चेक किया तो इसकी दोनों लेग हमें आपस में शॉर्ट मिला है। तो सबसे पहले हमें इस TRANSISTOR को चेंज करना पड़ेगा। तो चलिए इसे खोलते हैं और इस TRANSISTOR की जगह हम कौन सा नए दूसरा TRANSISTOR यहाँ पर लगाते हैं और ये काम करता है या नहीं करता है, चलिए वो देखते हैं। सो, यहाँ पर हमने बहुत ही अच्छी तरीके से TRANSISTOR को सर्किट बोर्ड से अलग कर लिया है और जिसका नंबर है B R C two three eight three. So guys इस TRANSISTOR की जगह MOSQUITO BAT रैकेट में यूज़ होने वाली बहुत ही कॉमन TRANSISTOR और तो और जो मार्केट में बहुत ही आसानी से मिलता है उसी TRANSISTOR को हम यहाँ पर लगा के देखेंगे कि ये काम करता है या नहीं करता है। तो चलिए सबसे पहले इसे लगाते हैं और चेक करते हैं कि ये काम करता है या नहीं। सो फ्रेंड्स हमने TRANSISTOR को चेंज कर लिया है और इस सर्किट बोर्ड में हमने पावर भी दे दिया है। आप चलिए इसे टेस्ट करते हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात गाइस, अगर आपको MOSQUITO BAT CIRCUIT के बारे में नॉलेज ना हो तो इसे प्लीज़ घर पर ट्राई मत कीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही डेंजरस है। सो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो हमने उस TRANSISTOR को चेंज करके दूसरा जो TRANSISTOR लगाया है वो बहुत ही अच्छी तरीके से काम कर रहा है। और हमने जो नया TRANSISTOR लगाया है वो है d882, जो कि बहुत ही कॉमन और ज़्यादातर MOSQUITO BAT CIRCUIT में यूज़ होने वाली TRANSISTOR है। और ये बात मैं आपको इसलिए बता पा रहा हूँ क्योंकि इस सर्किट के अलावा मेरे पास और भी दो MOSQUITO BAT CIRCUIT है जो कि ये है, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो चलिए आपको इसका भी TRANSISTOR एक बार दिखा देते हैं, यहाँ पर कौन सी TRANSISTOR लगा हुआ है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो इस सर्किट में भी d882 transistor लगा हुआ है। आप चलिए आपको दूसरा दिखाते हैं। सो यहाँ पर भी आप देख सकते हो d882 जो कि सेम TRANSISTOR यहाँ पर लगा हुआ है। सो मैंने इसीलिए उस TRANSISTOR को चेंज करके d882 transistor लगाया है उस सर्किट बोर्ड में। Okay guys, thanks for watching my video. If you like my video then please share it and subscribe my channel. Thank you.